हेलो एब्रीवन, वेलकम अगेन इन लंडरे देतीमन, हमने तीन बड़े स्कूलों की बात की थी जहां से टीचर रिकूट्मेंट आई है, ऐसे ही दो बड़े और स्कूल हैं, जहां से सिक्षक भठती का विज्यापन आया है, कोई एक्जाम नहीं है, इंटर्व्यू के बेस प स्कूल है, दूसरा अलार्ड पबलिक स्कूल है, सब भी राज्यों से यहां पर एप्लिकेशन कर सकते हैं, तो चलिए देख लेते हैं, अभी फर्स्ट जो एडवर्टीजमेंट है, दा है रिटेज स्कूल नियर जेपी होस्पिटल सेक्टर 128 नुटा, यहां से आई है और य तो उसके बाद जो है वो application देखे ही नहीं जाते हैं यहाँ पर administration जो female candidate apply करेगी pre primary और primary में academic coordinator में primary middle और senior nursery teacher primary teacher all subject की vacancy है TZT all subject की है music teacher vocal instrument में है language में यहाँ संस्कृत संस्कृत विसे में यहाँ पर full time part time दोनों ही तरीके से आप application कर सकते हो तो आप यहाँ पर part time के लिए यहाँ job कर सकते हैं अपना subject जो है बहुत अच्छे से पढ़ाने को आपको मौका मिलेगा और अगर आप की जो है यहाँ पर experience है आप लोगों को संस्कृत का तो आप यहाँ पर application करें sports coach की all discipline computer teacher librarian school counselor admission counselor IT executive की कैसे application करनी है तो यह जो है इसका email address दिया हुआ है join us at the rate noida.theheritageschool.in within 17 जितने भी अभी निकल रही है हाली में जो मैंने आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताई है पिछले वीडियो में मैंने तीन vacancy के बारे में बताया है अलग अलग जगे की तो साथ दिन के अंदर जो हब आप application कर दें उसके बाद जो हब application करने का कोई फायदा नहीं होता है आप लोग application जल से जल करेंगे तो यह आप लोगों को shortlisted करेंगे अच्छे teachers अच्छी qualification के साथ यह दिन को मिल जाते हैं तो बाकी application यह देखते ही नहीं है नेक्स्ट जो vacancy है वो Allard Public School की है और यह जो है मरून जी पूने से vacancy है ठीक है पिसली जो vacancy नोईडा से थी और यह पूने से है यहाँ पर walk-in interview के लिए आप लोगों को जाना है डारेक्ट पोस्ट है PZT Physics Chemistry Math Computer Science English की TZT Math Social Study English की PPT में All Subject की है ठीक है Pre Primary Teacher की All Subject की है यहाँ पर Pre Primary Teacher के लिए आपने किसी भी stream से graduation की है NTT कीया है TTC कीया है ठीक है Pre Primary आपने Diploma किया है तो आप यहाँ पर जा सकते हैं TZT में आपने BA, BSC, BAID किया है और इसके साथ आपने दो साल का experience लिया है किसी भी school में पढ़ाने का तो आप जा सकते हैं PZT में अगर आपने MA, MSC, BAID के साथ आपने BAID किया है और दो साल का experience है तो भी आप जा सकते हैं यहाँ पर experience student जो है वो PZT और TZT में अपलाए करें और Pre Primary के लिए यहाँ पर कोई भी experience नहीं मागा गया है और जो यहाँ the heritage school है यहाँ पर फ्रेशर भी eligible है ठीक है तो यहाँ फ्रेशर यह experience जो student है वो सब भी जो है यहाँ अपलाए कर सकते हैं अब देखिए यह जो school है इसमें केवल एक ही दिन का आपको समय मिल रहा है पांच अगस्त सैटरड़े यानि कल ही जो है यहाँ पर walk-in इंटर्व्यू के लिए आप लोगों को पहुँचना होगा टाइमिंग 11 a.m. to 3 p.m. है और जो भी पूने में रह रहे हैं student वो फटाफट से जो हम वो जा सकते हैं क्योंकि बाकी जो दूर student रहते हैं तो उनका जाने का कोई भी मतलब नहीं रह जाता है इन्होंने contact number दिया है तो इस पर आप contact कर सकते हैं और स्कूल का जो address है तो इस स्कूल में आपको जाना है अलार्ड पॉब्लिक स्कूल मरूंजी पूने अलार्ड नौलेज पार्क मरूंजी राजिव गांधी आईटी पार्क हिंजेवाडी पूने 57 ठीक है तो यहाँ आप लोगों को पहुचना है तो जितनी भी जो है वो गौर्मेंट प्राइवेट कॉंट्रेक्ट बिस पर जो वेकेंसी निकलती है वीडियो आप देखते हैं अपलाइ करते हैं यदि आपका सेलेक्शन होता है तो प्लीज कमेंट में अपना एक्स्पिरियंस जरूर शियर करें जो दूसरे स्टूडेंट है उनको भी यहाँ जो है वो बैनेफिट मिलेगा इससे जो है वो जानकारी उनको मिलेगी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थ थैंक यू